नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में HRTC conductor की category wise cutoff जो है exam की तो उसके बारे में और HP High Court का जो final result जारी किया गया है कौन सी post का जारी किया गया है तो पूरी जानकरी हम बताएंगे with candidate लिस्ट के साथ दोस्तों यह high court of हमाचर परदेश शिमला की तरफ से final result जारी किये गया है और candidates के row number भी जारी किये गये हैं तो यहां पे इन्होंने बताया हुआ है final result of the candidates in order of the row number who were appeared in the practical test for the post of assistant programmer एक post SC की high court जो की हुआ था 27 अप्रेयल दोहर 24 को तो यहां पे candidates के जो हैं यहां पे नेम बताय हुए है और यहां पे इन्होंने पूरा बता के रखा हुआ है कि लिस्ट जारी की गई है यह कि final result of the candidates यहां पे इन्होंने बताया है तो next बताते हैं हम HRTC की जो cutoff है तो दोस्तों यह category wise cutoff marks for recruitment to the post of conductor in HRTC तो यहां पे unreserved की number of post जो थी 130 थी और इसमें total candidates जो appear हुए थे 266 और यहां पे जो total selected है 130 है और cutoff जो है 60.25 यहां पे गई है SC हिमाचल परदेश की यहां पे 73 post थी तो इसके लिए जो cutoff है 51.25 ST के लिए गई है 50.75 OBC of हिमाचल परदेश के लिए जो category है इसके लिए 52.75 cutoff गई है और जो EWS section of हिमाचल परदेश EWS के लिए 55.25 और unreserved ward of rhythm fighter के लिए 49.25 SC of हिमाचल परदेश ward of rhythm fighter के लिए 34 cutoff है SC of हिमाचल परदेश BPL के लिए 50.25 ST of BPL जो होंगे उनके लिए 53 OBC of हिमाचल परदेश ward of freedom fighter के लिए 31.75 OBC of हिमाचल परदेश BPL के लिए 50.75 cutoff गई है total 360 post थी इसमें यहाँ पे इन्होंने total candidates भी बता रखे हैं और total selected candidates यहाँ पे 57 हैं तो यहाँ पे यह पूरी जो है इन्होंने update है तो यह cutoff है आप screenshot लेसकते हो वीडियो को पॉस्ट करके और देख सकते हो कितनी कितनी cutoff जो है गई है category wise पोस्टों के हिसाब से जहें जहें मैंचाएं